नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं navjeewan classes में। तो दोस्तों rajasthan ka itihas भी चल रहा था जिसमें mewar rajya ka itihas हम कर रहे थे और ये हमारा पार्ट 7 नंबर का होगा। 6 नंबर तक हमने पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। अगर नहीं देखे हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में सभी वीडियोज़ की लाइन टू लाइन लिंक दी गई है, आप वहां जाकर वीडियोज़ देख लेना। तो दोस्तों हम कहां तक पहुंच गए थे? हम पहुंच गए थे सांगा तक। और सांगा का हमने जो मालवा विजय थी, गुजरात विजय थी, इब्राहिम लोदी के साथ जो युद्ध हुआ था उनके बारे में भी चर्चा कर ली है। तो दोस्तों अब जो maharana sanga है, maharana sanga का युद्ध होगा हमारे खानवा का मैदान में। खानवा का युद्ध होगा और एक युद्ध होगा जिसे कहते हैं बयाना की झड़प भी कहते हैं, बयाना का युद्ध भी कहते हैं। तो देखिए दोस्तों बात करें किसकी, सांगा की। सांगा का अपना क्या चल रहा है? सैनिक अभियान। चुप रहो भाई, सैनिक अभियान चल रहा था, उनको चुप रखो। सांगा के क्या चल रहे थे? सैनिक अभियान सांगा के अपने चल रहे थे, जिसमें मालवा विजय हो गया है, गुजरात विजय हो गया है, गागरोन विजय हो गया है और इब्राहिम लोदी के साथ युद्ध भी हो गया, बाड़ी धौलपुर का युद्ध और एक खातौली का युद्ध। अब देखेंगे सांगा और बाबर के बीच में जो युद्ध हुए उनके बारे में। तो देखो पहला जो युद्ध मिलता है उसका नाम क्या है? बयाना का युद्ध। बयाना का युद्ध ये कब हुआ था? 16 फरवरी 1527 को हुआ था दोस्तों। किन किन के मध्य हुआ था? सांगा और बाबर के मध्य। सांगा और बाबर के मध्य एक बयाना नामक स्थान पर, क्योंकि ये बयाना का एक दुर्ग भी है, बयाना नामक स्थान जो कहाँ पे है? भरतपुर में है। वहां पर एक युद्ध हुआ, उसका नाम है बयाना का युद्ध। क्यों हुआ इस युद्ध का अगर कारण देखें तो जैसे कि ये क्या है, मेवाड़ है और ये यहाँ पर क्या है, दिल्ली है, ठीक है। और इस मेवाड़ रियासत के एक अंतर्गत यहाँ पर एक दुर्ग था और उस दुर्ग का क्या नाम है? बयाना का दुर्ग। बयाना का दुर्ग था। लेकिन होता क्या है, दिल्ली के कौन, बाबर की सेना ने इस जो ये दुर्ग है, बयाना का दुर्ग है, इस पे अधिकार हो जाता है, अधिकार कर लेते हैं। और तब मेवाड़ी सेना इन अपने दुर्ग को छुड़ाने के लिए जाती है, युद्ध होता है, उसे कहते हैं एक दुर्ग को लेकर क्या हो गई, इन दोनों में झड़प हो गई। लेकिन सांगा इस युद्ध में जीत जाता है और अपना जो बयाना दुर्ग है वापस भी अपने में <coughs> अधिकार में आ जाता है। तो देखो दोस्तों ये किस प्रकार युद्ध हुआ और क्या हुआ। तो यह है सांगा, यह युद्ध किन किन के मध्य हुआ, यह बात अगर हम करते हैं। देखो सांगा अगर बात करें मारवाड़ी भाषा की तो चलिए मारवाड़ी की शुरुआत करते हैं। तो देखो दोस्तों ओ युद्ध आपने किर किर के बीच में हो। तो देखो सांगा और बाबर, बाबर के सेनापति को कौन, आपने सेनापति को नाम क्या मिल रहा है?
सेनापति को नाम है बाबर का मेहंदी राय ख्वाजा, मेहंदी राय ख्वाजा। और इधर आपने इन्हें की सेना है? सांगा री सेना, सांगा के सैनिक। ओ युद्ध हो ये मतलब ये आपने ये युद्ध में जीतो कौन है? सांगा जीत गयो। है बाबर एक काबुल स्थान है अफगानिस्तान में, बट को एक ज्योतिष है, मेरा नाम है मोहम्मद शरीफ। ओ जी बाबर का सागा आइडो, किस सागा आइडो? बाबर का सागा आइडो है। ओ कौन है? एक ज्योतिष हो, ज्योतिष हो। अरे वो ज्योतिष पहला ही कह दियो कि बाबर तू ओ युद्ध भलाई करे भलाई ना कर, ई युद्ध में तू हारे लो। ठीक है, जो आ के कर दी ओ मोहम्मद शरीफ भविष्यवाणी कर दी, पहला ही हार गई, भविष्यवाणी कर दी। हर अंत में जो बाबर हो जो हार गयो, मतलब बाबर हार गयो सही है, सांगा अपने ये युद्ध में जीत गयो। अब आगे क्या है, ओ बयाना को युद्ध है, एक युद्ध और आवे इन जहाँ झड़प भी बोले, क्योंकि आ थोड़ी सी लड़ाई है, ज्यादा लंबी कोनी। इनके क्या झड़प, झड़प क्या है? बयाना री झड़प जबकि सांगा री सेना और बाबर की सेना के बीच में हुई। अब एक युद्ध आवे, बीरो नाम है खानवा का युद्ध। क्या नाम है? खानवा रो युद्ध, खानवा का युद्ध। ओ किर किर बीच में हो। टाइम देखा तो 17 मार्च 1527 किर किर बीच में हो, सांगा विशेष बाबर के बीच में। ठीक है, ये दो क्या है? शासक है, मेवाड़ का शासक है, दिल्ली का शासक है। <clears throat> दोस्तों देखो किस प्रकार होता है, सांगा युद्ध से पहले क्या करता है और बाबर है वो युद्ध से पहले क्या करता है। तो बाबर क्या करता है? बाबर युद्ध से पहले काम करता है, अपने जो सैनिक होते हैं उनको जिहाद का नारा दिलवा देता है। क्या करता है? जिहाद का नारा, यानी धर्म युद्ध। वो अपने सैनिकों को कहता है कि मेरे सैनिकों, प्रिय सैनिकों, अगर मान लीजिए कि भाई राजस्थानी भाषा में फिर से मैं लाता हूं कि मान लो कि हमारी हार हो जावे, का आपनी अगर आप हार जावा तो यह ना सोचा कि आप ही हारा, आपने जिहाद यानी मुसलमानों को जो धर्म है बीरी हार हुई। तो आप क्या देखा, जिहाद री संज्ञा दे दी कि जिहाद का अगर आप हार जावा नहीं तो आपनी मतलब हार को नहीं है, जिहाद की हार अपने धर्म की हार है। ठीक है, और सांगा के करियो, सांगा युद्ध पहला एक प्रथा चलाई, बीरो नाम है पाती परवन प्रथा।
पाती परवन प्रथा इर माइन जिया यह है कि आपने भारत का राजस्थान का जका भी राजपूत राज्य वे अपनी सहायता करे, इर वास्ते यह पाती परवन प्रथा चलाई। जिया कुछ बच्चे आपने यहाँ पूछे को खानवा कट है, खानवा भरतपुर में है, रूपावास तहसील, रूपावास तहसील, गंभीरी नदी भरतपुर में, रूपावास तहसील गंभीरी नदी भरतपुर के मायने खानवा को मैदान है। पाती परवन प्रथा क्या हुई? पाती परवन प्रथा में यह है कि मतलब साला जगह भी शासक है बन आमंत्रित करया कि थे मेरी सहायता करना आओ युद्ध में। तो देखो कुण कुण आया, देखा आमेरू, मेड़ता हूँ, वागड़ से, मारवाड़ से। देखिए दोस्तों आमेर से सहायता पाती परवन प्रथा के दौरान आपने सहायता करने कौन आया? पृथ्वीराज सिसोदिया, पृथ्वीराज सॉरी कछुआ है, पृथ्वीराज कछुआ है। मेड़ता से कौन आए थे? रतन सिंह सगोजी, रतन सिंह सगोजी आए थे मेड़ता से। वागड़ से आए थे महारावल उदय सिंह, महारावल उदय सिंह। मारवाड़ से कौन आया था? गंगा, राव गंगा का पुत्र मालदेव, गंगा का पुत्र मालदेव 4000 सैनिक लेकर, 4000 सेना लेकर, 4000 सेना लेकर कौन आ गया था? और गजनेर का कौन आया था? एक गजनेर का भी अशोक परमार, गजनेर का शासक कौन आया था सहायता करने के लिए? अशोक परमार। तो दोस्तों देखिए खानवा के युद्ध की अगर मैं बात करूं, रूपावास तहसील है, गंभीरी नदी में वर्तमान में खानवा स्थित है। 17 मार्च 1527 को युद्ध हुआ था सांगा और बाबर के बीच में, और पाती परवन प्रथा चलाई गई थी सांगा के द्वारा राजपूतों को न्यूनता देने के लिए। आमेर से कौन आया था सांगा की सहायता करने के लिए? पृथ्वीराज कछुआ आया था। मेड़ता से रतन सिंह सगोजी। मैंने सगोजी क्यों बोला? क्योंकि रतन सिंह की पुत्री का नाम था मीराबाई, मीराबाई के ससुर का नाम था सांगा, क्योंकि वो मीरा अपने सांगा के पुत्र भोजराज से ब्याही गई थी। और ठीक है, मारवाड़ से आया था गंगा का पुत्र मालदेव 4000 सैनिक लेकर। गजनेर से कौन आया था? अशोक परमार आया था। एक आता है सादड़ी, सादड़ी से आया था झाला अज्जा, झाला अज्जा। इस प्रकार ये आए थे। और बाबर ने युद्ध से पहले जिहाद की संज्ञा दे दी है। तो आगे देखिए, अब युद्ध का परिदृश्य की बात करेंगे, किस प्रकार ये युद्ध होता है उनके बारे में, सभी के बारे में करेंगे। <clears throat> तो देखिए, मैं अभी जो खानवा का युद्ध हुआ था उनका परिदृश्य आपके सामने रख रहा हूं, तो देखते रहना किस प्रकार ये परिदृश्य होगा। बस आपको मजा आने वाला है आज तो। <clears throat> देखिए खानवा का युद्ध, देखो दोस्तों यहाँ पे एक सैनिक है, यहाँ पर एक सैनिक है, ये क्या है, एक सैनिक है। ये किसका सैनिक है? यह है सांगा का सैनिक। और इस सैनिक का नाम क्या है? इस सैनिक का नाम है हसन खां मेवाती। क्या नाम है? हसन खां मेवाती, जो कि देखो महाराणा प्रताप का मुख्य सेनापति हाकिम का सूरी, वो भी मुसलमान था। और जो ये अपना शासक है सांगा का सेनापति, वो भी क्या है, मतलब मुस्लिम है। क्या नाम है? हसन खां मेवाती। इस प्रकार आगे आगे कौन है? हसन खां मेवाती है, पीछे इनकी सेना है। मतलब इतनी दूर में किसकी सेना है? सांगा की सेना है। चुप रहा। ये अपनी सेना की, सांगा की सेना आ गई। देखिए यहां पर सब कौन खड़ा है? यहां पर सब अपना सांगा खड़ा है, सांगा खड़ा है यहाँ पे। और पीछे कौन है? देखो जो भी आए थे सहायता करने के दौरान, पाती परवन प्रथा के दौरान, वो सांगा के पीछे खड़े हुए हैं। जिस प्रकार मान लीजिए यह है वागड़ का महारावल उदय सिंह, यह मान लीजिए राव गांगा का पुत्र मालदेव, यह मान लीजिए रतन जी सगोजी। तो इस प्रकार जो भी इनकी सहायता करने के लिए आए थे ये इनके पीछे खड़े हुए हैं। इस प्रकार ये सांगा की सेना का परिदृश्य है। अब यहाँ करेंगे हम बाबर की सेना का परिदृश्य कि इन दोनों सेना के बीच में युद्ध किस प्रकार हुआ है। देखिए इनके हाथ मानने मैं भूल चुका हूं, तो देख लीजिए। अब देखें बाबर का, तो देखिए बाबर क्या करता था, आपके पास पता आपको कि बाबर के पास एक पद्धति थी जिसका नाम है तुलुगुमा युद्ध पद्धति। तो देखो तोप को सजाने की विधि क्या थी उनके पास, उनके पास तोपें थी, गोले थे, बारूद थे। तो देखिए इस प्रकार की ये बैलगाड़ियां लगी हुई थी। इस प्रकार की क्या ये बैलगाड़ियां हैं और इनके बीच में क्या है, तोपे हैं। ये क्या है, तोपे लगी हुई है, क्योंकि वो भाई बाहर से आया था अफगानिस्तान में, पता नहीं क्या क्या सोच के आया था, क्या क्या करया है। देखिए इस प्रकार की तोपें लगी हुई है। अब क्या करते हैं, देखो बाबर ने क्या किया, इस प्रकार की तोपें लगवा दी बैलगाड़ियों के बीच में, और यहाँ पर क्या किया देखिए मैं, और यहाँ पर 5000 सैनिक टुकड़ी नियुक्त कर दी, 5000 सैनिक। और इन हाथों में क्या है, इनके हाथों में तीर और तीर धनुष बाण है। मान सकते हैं कि जो 5000 सैनिक इधर है उनके हाथों में तीर बाण है, यानी उन्हें कहते हैं तीरंदाज। और यहीं भी उसी तरह ऊपर की साइड में वैसे तीरंदाज, तीरंदाज। और सवे बाबर यहाँ है, बाबर सवे पीछे है। और इनके दो तोपची थे मुख्य, उन तोपचियों के क्या नाम थे, एक का नाम था रूमी खां, तोप चलाने विधि में खतरनाक थे। एक का नाम है मुस्तफा खां। यह है कौन, तोपची, दो मुख्य तोपची थे। तो देखिए इस प्रकार युद्ध का परिदृश्य हो रहा है। देखो अगर सांगा की सेना धीरे धीरे आगे बढ़ती है, सांगा की सेना धीरे धीरे अगर आगे बढ़ती है तो वो किसके चपेट में आएगी, इन जो भी बारूद है, गोले हैं, क्योंकि उनके पास तोपें हैं, तो वो सभी मतलब धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। जो भी मान लीजिए कोई सैनिक दौड़ के यहाँ आ चुका है तो आगे बैलगाड़ी है लंबी खड़ी हुई, तो किस तरह, तो वो यहीं पर दबकर मर जाएगा। इस प्रकार का यह परिदृश्य हुआ। होता क्या है दोस्तों, कुछ समय बीतने के पश्चात हुआ क्या, यहाँ पे कुछ क्या चला, जैसे सैनिक आगे बढ़ रहे हैं सांगा के, तो ये तीरंदाज क्या करते हैं, तीरे चलाते, इधर से इधर से तीरे चलाते हैं। तो बाबर की सेना धीरे धीरे करके, सांगा की सेना धीरे धीरे मतलब खत्म हो रही। तो अब पता नहीं क्या हुआ, इधर से एक तीर आई और ये तीर जाकर लग गई सांगा को, और सांगा क्या हुआ, मूर्छित हो गया। ठीक है, सांगा जी मूर्छित हो गए। अब क्या हुआ, मैंने आपको बताया था कि एक सादड़ी से एक व्यक्ति आया था और उस व्यक्ति का क्या नाम है, झाला अज्जा। झाला अज्जा, झाला अज्जा क्या करता है, ये सांगा मूर्छित हो गया है और सांगा का जो मुकुट था उसको झाला अज्जा स्वीकार कर लेता है, मतलब आप ले लेता है और युद्ध सांगा की जगह आप पर विराजित हो जाता है युद्ध करने के लिए। ठीक है, ताकि अगली वाली सेना को ऐसा ना लगे कि सांगा मूर्छित हो गया है, सांगा के तीर वगैरह लग चुकी है। ठीक है, एक मतलब अब सांगा है वो क्या हो चुका है, मूर्छित हो गया है। तो मारवाड़ से एक व्यक्ति आया था जिसका नाम है मालदेव।
क्या नाम है? मालदेव। मालदेव क्या करता है, इस सांगे को घोड़े पर बिठाकर, मालदेव क्या करता है, ये सांगा को घोड़ा पे बिठाकर और कहाँ ले आता है? दौसा। और दौसा में एक गांव है जिसका नाम है बसवा। और मालदेव सांगा को घोड़े पे बिठाकर बसवा नामक गांव में ले आते हैं। बसवा है कहाँ पे? दौसा में। ठीक है, इतनी बात कर ली। अब जो भी ले आ गई, अब क्या करते हैं, यहीं पर सांगा ने क्या किया, अपना इलाज वगैरह किया, अपना इलाज यहीं पर किया सांगा ने, अपना इलाज किया कहाँ पे? बसवा दौसा में। उनके बाद क्या होता है, देखो इलाज हो गया है, अच्छी तरह से स्वस्थ भी हो गए हैं। बाद में क्या होता है, जिस प्रकार अब देखिए आगे का क्या परिदृश्य बदला है, हम कहाँ तक पहुंच चुके हैं, हम पहुंच चुके हैं कि सांगा मूर्छित हो चुके हैं और वो क्या करवा रहे हैं अभी अपने बसवा दौसा में अपना इलाज चल रहा है सांगा का। तो देखिए, देखो खानवा के मैदान से कहाँ आ चुका है अभी सांगा, सांगा आ चुका है बसवा दौसा में, बसवा दौसा। और क्या करवा लिया है, इलाज वगैरह करवा लिया है बसवा दौसा। इलाज होने के पश्चात देखिए ये जो मेवाड़ है, देखो इनकी दो पत्नियां थी, किसकी? महाराणा सांगा की। और ये दुर्ग है, इस दुर्ग का नाम है रणथंभौर दुर्ग, मेवाड़ वाले क्षेत्र में आते हैं। और यहाँ पर एक दुर्ग है, उस दुर्ग का नाम है चित्तौड़गढ़ दुर्ग, चित्तौड़गढ़ दुर्ग। सांगा की कहा जाता है कि दो पत्नियां थी, दो विवाह किया था। एक पत्नी का नाम था जिसका नाम है कर्मावती, कर्मावती। हर एक पत्नी का नाम मिलता नहीं है इतिहास के अंदर, ठीक है। इस कर्मावती जो पत्नी थी वो रहती थी रणथंभौर दुर्ग में, और जो एक अन्य पत्नी थी वो रहती थी चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। अब चित्तौड़गढ़ वाली जो पत्नी थी उनके दो पुत्र थे, एक का नाम था रतन सिंह और एक का नाम था भोजराज, जो मर चुका है, क्योंकि खातौली का जो युद्ध हुआ था ना उसमें ये मीराबाई का पति है, तो भोजराज क्या हो चुका है, मर चुका है, लेकिन दो पुत्र थे। अब बच्ची कौन है? रणथंभौर वाली दूसरी पत्नी, इनके दो पुत्र थे, एक का नाम है विक्रमादित्य और दूसरे का नाम मिलता है उदय सिंह, जो महाराणा प्रताप के पिता है, उदय सिंह, ठीक है। अब वो कहाँ चले आते हैं, कौन? सांगा। वो आते हैं रणथंभौर दुर्ग में आ गए, क्योंकि भाई इलाज वगैरह एक बार उसे आराम भी करना है, आ गए। और यहाँ पर क्या हुआ, जो ये कर्मावती है वो उनसे रूठ जाती है, रूठ जाती है कर्मावती। क्यों रूठ जाती है? कर्मावती का ऐसा कहना है कि अगर आपके खानवा के मैदान में कुछ हो जाता, आपकी अगर मृत्यु भी हो जाती, तब मतलब विक्रमादित्य यानी रणथंभौर और जो ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग है इनमें क्या हो जाता, लड़ाई झगड़ा हो जाता। क्योंकि अगर आप उसमें मर जाते तो ये जो विक्रमादित्य है वो कहता है कि मैं आपका पुत्र बड़ा हूँ कर्मावती का, तो पहले चित्तौड़ का राजा मैं बन जाऊंगा, क्योंकि मुख्य जो सबसे बड़ा रहने के स्थान था वो था चित्तौड़ दुर्ग, मुख्य अगर बात करें मेवाड़ की। अगर या यह कहता है या फिर रतन सिंह तो कहता ही कहता, ठीक है। इस कारण आ जाता है और सांगा क्या करता है, ये जो रणथंभौर दुर्ग है वो दे देता है इनको कि अब इस दुर्ग में आप रहो, और वो जो एक पत्नी और एक उनका बच्चा है रतन सिंह वो उस दुर्ग में रहेंगे, इस दुर्ग में आप रहो। देखिए रतन सिंह सबसे बड़ा था। अब होता क्या है, रतन सिंह ने जब सुना कि मेरे पिताजी ने दो मेरे मतलब मासी हो गई विक्रमादित्य और उदय सिंह को वो रणथंभौर दुर्ग सौंप दिया है, तब वो गुस्सा हो जाता है। क्यों कि सबसे बड़ा पुत्र मैं था। सभी जो भी रणथंभौर दुर्ग आता है, चित्तौड़गढ़ आता है, कुंभलगढ़ दुर्ग आता है, एक बार तो सबसे बड़ा मैं था, तो मुझे क्या बनना है कि राजा बनना है। तो देखो उनमें मन में लालच भी आ गया और वैसे ये सही भी अपनी जगह पर। <coughs> तो दोस्तों होता क्या है, अब समय आ गया है 1528 को। तो दोस्तों क्या होता है, यहाँ पर आ गया है। अब इनको खबर लगी सांगा को कि बाबर जो हमारे साथ युद्ध किया था, बाबर अब मेदिनी राय पर आक्रमण कर रहा है, यानी मालवा पे आक्रमण कर रहा है। ये मालवा है, मालवा यानी आज का एमपी यानी मध्य प्रदेश। तो आपको एक डेट याद रखनी, इसका नाम है 10 जनवरी 1528, सॉरी 30 जनवरी 1528। और कहीं कहीं किताबों में 1527 को देखने में मिलता है, लेकिन 1528 सर्वमान्य। देखिए अब मेदिनी राय आपको पता है चंदेरी का शासक था, वो पाती पर्वन प्रथा के दौरान सांगा की सहायता करने के लिए आया था। तब इनका भी फर्ज बनता है कि वो सहायता करने के लिए आया था तो उस पर संकट है, मुझे भी जाना है। अब ये सांगा है, यहाँ पे सांगा अपनी सैनिकों से कहता है कि मेदिनी राय पर क्या कर रहा है बाबर, आक्रमण कर रहा है, हम उनकी सहायता करने के लिए जाएंगे। लेकिन सैनिक मना कर देते हैं क्योंकि क्या बाबर बहुत मतलब खतरनाक आदमी है, उनके पास तोपें हैं, तो लोगों में युद्ध पत्ती है, हम एक बार हार चुके हैं, ऐसा मत कीजिए आप। फिर वो वह क्या सुनता है, उसने कहा कि उन्होंने मेरी सहायता की है, जैसे भी कोई परिस्थिति हो तो मेरा मतलब होता है कि उस पर मैं उनकी सहायता करूं। तो देखिए वो सहायता करने के लिए सैनिकों के कहने के बावजूद भी सैनिकों ने कहा नहीं जाएंगे, लेकिन सैनिकों को लेकर यहाँ जाता है। और जैसे ही वो पहुंच रहा है तो एक स्थान होता है मध्य प्रदेश जिसका नाम है कालपी।
कालपी कहाँ पर आता है? एमपी। और सैनिकों ने क्या किया, इस कालपी में सांगा की हत्या कर दी, अपने ही सैनिकों ने सांगा की हत्या कर दी। हत्या हुई कब थी? 30 जनवरी 1528 के दिन। डेट क्या मिलती है? 30 जनवरी 1528 के दिन। देखिए दोस्तों आराम से देखिए, 1528 के दिन क्या हो चुकी है, अब तक मृत्यु हो चुकी है। कहाँ पे हुई है? मध्य प्रदेश के कालपी नामक स्थान पर। अब देखो सैनिक क्या सोचते हैं कि इनकी एक पत्नी तो है चित्तौड़गढ़ दुर्ग में और इनकी सांगा जी की एक पत्नी है अपने रणथंभौर दुर्ग में। अगर मान लीजिए हम इनकी बॉडी को ले जाएं रणथंभौर दुर्ग में तो रणथंभौर का शासक बन जाएगा विक्रमादित्य, तब ये मतलब लड़ाई झगड़े करेगा रतन सिंह जी, क्योंकि ये सबसे बड़ा है। अगर मान लीजिए हम वहां न ले जाकर सांगा की डेड बॉडी को ले आते हैं चित्तौड़गढ़ दुर्ग में, तो ये मतलब लड़ाई झगड़े करेंगे, ये क्रोधित हो जाएगा, ये फिर आक्रमण मतलब लड़ाई झगड़ा करेगा विक्रमादित्य, क्योंकि पुत्र मतलब एक पत्नी का पुत्र तो ये बड़ा है, वो कहता है मैं शासक बनूंगा, एक पत्नी का पुत्र ये बड़ा है तो ये कहता है मैं शासक बनूंगा। इस प्रकार ये सामंजस्य है। तब दोस्तों क्या होता है, सैनिकों ने न तो ले गए चित्तौड़गढ़ दुर्ग में और न ले गए अपने रणथंभौर दुर्ग में, और ये ले आते हैं सांगा की डेड बॉडी को राजस्थान के मांडलगढ़ में। मांडलगढ़ कहाँ पे है? भीलवाड़ा। और भीलवाड़ा के अंदर मांडलगढ़ में 32 खंभों की छतरी बनी हुई है। किसकी है? सांगा की। 32 खंभों की छतरी बनी हुई है सांगा की। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार ये सांगा का कार्यभार रहा 1509 मतलब ईस्वी से लेकर 1528, 1509 में मतलब शासक बना, 1528 में मृत्यु भी हो गई है कालपी नामक स्थान पे। अब क्या होता है देखिए किस प्रकार ये अपना आराम से चलेंगे, किस प्रकार अब दोनों जो भाई होते हैं विक्रमादित्य हो गया रतन सिंह, उनमें अब किस प्रकार का मतलब मतभेद होता है, क्या होता है, क्योंकि पिताजी की तो मृत्यु हो चुकी है। तो देखिए मान लीजिए ये कौन सा है, चित्तौड़ है, ठीक है, और यहाँ पर रणथंभौर है। यहाँ पे चित्तौड़गढ़ दुर्ग है और यहाँ पे रणथंभौर है। आपको पता है चित्तौड़गढ़ दुर्ग में कौन शासक है? रतन सिंह है, ठीक है, रतन सिंह है। और एक का नाम क्या था? भोजराज, भोजराज। लेकिन भोजराज की मृत्यु हो चुकी है। अब व्यक्ति कौन है? रतन सिंह या फिर उनकी माँ है। रणथंभौर में कौन है? मान लीजिए ये किन के पुत्र है? यह है सांगा के, सांगा के है। सांगा का शासनकाल क्या है? 1509 से लेकर 1528, और ये सभी इनके पुत्र वगैरह। देखिए किस प्रकार। रणथंभौर में कौन है? रणथंभौर में कौन है? विक्रमादित्य।
ठीक है। एक पुत्र का नाम क्या है? हाड़ी रानी कर्मावती, विक्रमादित्य, और एक जो पुत्र उनका नाम है उदय सिंह, उदय सिंह। और किनके मतलब संरक्षक में है, मतलब अभी छोटे हैं बच्चे, विक्रमादित्य भी छोटा है, उदय सिंह भी, तो मतलब इनकी माता का क्या नाम है? कर्मावती, कर्मावती। तो दोस्तों देखिए 1528 इस 1528 लेकर 1531 तक शासक कौन रहा? रतन सिंह रहा, क्योंकि वो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में अपना क्या कर लेता है, राज्याभिषेक कर लेता है, क्योंकि सबसे बड़ा पुत्र था, अपने आप कर लेता है। 1528 से लेकर 1531 तक रहता है शासक। रणथंभौर किसके मतलब हो गया विक्रमादित्य और उदय सिंह। अब इन दोनों के मध्य क्या हो जाता है? तालमेल खराब हो जाता है चित्तौड़ में और रणथंभौर में। कैसे होता है? मतलब रतन सिंह बनना चाहता है चित्तौड़गढ़। रतन सिंह का एक ही बात कहनी है कि सबसे बड़ा पुत्र मैं था, तो मेरे पिताजी ने रणथंभौर दुर्ग मेरी मासी यानी मेरे भाइयों को क्यों दी, मेरे पास देनी थी, मेरे बाद अगर मेरी मृत्यु हो जाती तो उनके बाद मेरे भाइयों की हो सकती थी। इस प्रकार उनमें सामंजस्य चलता रहता और लड़ाइयाँ दिनों दिन लड़ाइयाँ बढ़ती जाती। तो दोस्तों कर्मावती का जो गांव था वो था बूंदी। क्या था? बूंदी। और बूंदी का शासक था जिसका नाम था हाड़ा सुरजन, सुरजन हाड़ा, सुरजन हाड़ा। ये कौन था वैसे? कर्मावती का ये भाई है। तो कर्मावती ने फोन करके अपने भाई सुरजन हाड़ा को बूंदी से बुला लिया कि भाई जी थे आओ और मारो सलटीवाड़ो कराओ, रतन सिंह मानने को नहीं, ठीक है। अब देखो कर्मावती ने जब सुरजन हाड़ा को बोला है तो सुरजन हाड़ा चला आ गया। और एक दिन होता क्या है, ये अब रहता कहाँ है? रणथंभौर दुर्ग अपनी बहन के पास। ये दो इनके भांजे हो गए। और कहते हैं कि एक बार सुरजन हाड़ा ने क्या किया, ये जो दूसरी पत्नी वाला शासक था ना रतन सिंह, जो अपनी बहन के अपने भांजों से लड़ाई करता रहता, उनको एक बार कहते हैं जंगल घुमाने के लिए ले गया। जंगल। सुरजन हाड़ा और रतन सिंह अब कहाँ चले गए? किसी शिकार के लिए जंगल चले गए हैं। और कहा करते हैं कि सुरजन हाड़ा ने यहीं पर रतन सिंह की हत्या कर दी, जंगल में ही। रतन सिंह की क्या कर दी है? हत्या कर दी है। और 1531 में शासक बन जाता है विक्रमादित्य। 1531 में शासक कौन बन जाता है? विक्रमादित्य शासक बन जाता है। तो देखो अब विक्रमादित्य के बारे में अगर बात करें, 1531 में शासक बनना है, आपको डेट वगैरह याद बिल्कुल भी नहीं रखनी है, क्योंकि यह मतलब मतभेद चलते हैं डेटों में, तो डेट आपको कभी भी नहीं पूछा जाएगा। शासक कौन बन चुका है? विक्रमादित्य। क्यों बन चुका है? क्योंकि अब रतन सिंह की क्या हो चुकी है? मृत्यु हो चुकी है। कब बना? 1531, और कहीं कहीं 32 भी मिलता है, और कहते हैं 1536 तक रहा है, 1536 तक। अब क्या होता है देखो, ये क्या है? बच्चा है, नादान है। तो ये जो शासक बना यह बना अल्पायु में, अल्पायु में राजा बना या शासक बना। ठीक है, मैं पहली बात आ चुकी है, अल्पायु में राजा बना। दूसरी बात क्या करेंगे, अब देखो छोटे अपने टाबर होते हैं तो उनकी वही पालना पोसना भी करनी होती है। तो इन राजा तो बन गया लेकिन काम कौन कर रहा है? राजा तो बन चुका है लेकिन राजा वाले काम कौन कर रहा था तो उनका नाम क्या है? संरक्षिका, मतलब उनका संरक्षण कौन कर रही है? तो इनकी माँ ही है। वैसे क्या नाम है? कर्मावती, कर्मावती बन चुकी है। और इन विक्रमादित्य भाई का क्या नाम है? उद्देश्य है। तो दोस्तों होता क्या है, 1533 में, और एक डेट है 1534 में, 1533 और 1534। अब देखो गुजरात का शासक, एक गुजरात जैसे यह क्या अपना गुजरात वाला एरिया है, और गुजरात का शासक था जिसका नाम है बहादुर शाह। बहादुर शाह 1533 ईस्वी में, देखो अब रतन सिंह की मृत्यु हो चुकी है, तो इस विक्रमादित्य जो ये सांगा विक्रमादित्य उद्देश्य है और जो हाड़ी रानी कर्मावती है उनका अधिकार अब चित्तौड़गढ़ दुर्ग में ही हो जाता है, क्योंकि वो तो मर चुका है। अरे भोजराज तो पहले ही मरा ही हुआ था क्योंकि खातौली में। तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग का और वो जो रणथंभौर है ना, वो सभी अब किसके कब्जे में आ चुका है? वो आ चुका है अपने विक्रमादित्य के। तो 1534 में आक्रमण करता है, कौन करता है? बहादुर शाह। कहाँ करता है? चित्तौड़गढ़ में। और चित्तौड़ में क्या डाल देते, जैसे ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग है और बहादुर शाह इसके चारों ओर क्या डालता है? घेरा डालता है। अब अंदर कौन कौन है? दो बच्चे हैं, एक अपनी माँ है। वो क्या कह रहे हैं, वो बहादुर शाह का कई दिन तो वैसे सोचते हैं कि चला जाएगा, लेकिन वो अगर गया नहीं 1533 में, तो एक पता है आपको, इनके पास एक दुर्ग है जिसका नाम है रणथंभौर दुर्ग। इस बहादुर शाह को क्या दिया, ये जो कर्मावती थी इसने बहादुर शाह को रणथंभौर का दुर्ग दे दिया। बहादुर शाह को रणथंभौर का दुर्ग दे दिया कि भाई ओ तू ले जा, अब उड़ जा के ओ तेकन आ गयो रणथंभौर को दुर्ग, अब आक्रमण ना कर माने चित्तौड़गढ़ नहीं जो को माने रहन रहन वास्ते, मतलब मैं रोजीना रेवा दुर्ग दे दिया। ठीक है, दे दियो दुर्ग। ठीक है भाई, मान क्यों बहादुर शाह का मन थे दुर्ग दे दियो, बढ़िया बात है, मैं पाछो जाऊं। वो अपने पास आ गयो, गुजरात उठ गयो। ठीक है, 1533 की बात है। अब बात करा भाई एक साल बाद में 1534 में वो तो लिख तो पाछो आ गयो। वो सोचो कि पहले काला अपन एक दुर्ग दे दियो रणथंभौर को, तो अब काल एक दुर्ग और दे दई। आयोजना आक्रमण करो, घेरो डालियो। अब काले चित्तौड़ में पाछो जिया चित्तौड़ दुर्ग है, घेरो डालियो, कौन डालियो? बहादुर शाह। लेकिन अब कल जे आने चित्तौड़गढ़ दुर्ग दे दे या फिर कोई दुर्ग दे दे तो अब रे क्या अम्मी, तो अब के करे जे अब ये टाबर है विक्रमादित्य और क्या नाम है विक्रमादित्य नाम है, वीर भाई को नाम है उदय सिंह, बे है टाबर। तो कर्मावती के करे आपने छोटा टाबरन बचाने खातर आ आप गए टाबरन भेज दे नांदे रहे बूंदी भेज दे। अब बूंदी में कुण कुण आ गया है, धीरे सी रात ने काट दिया। एक तो जी हाँ शासक तो बनेड़ो अपने है छोटो ही विक्रमादित्य, ठीक है, एक नाम है उदय सिंह, ये आ गया बूंदी। अब लारे देखो एक खाली कर्मावती रही है बट दुर्ग में। अब एक अटके हुए लो, अब उसी आपने जोर साको, क्योंकि कर्मावती अब धापगी है, काठी धापगी है, बस अब लड़ाई झगड़ा करना कोई मतलब वो एक ही रास्ता बच्चो है, लड़ाई करो का तो मरो और का मारो। अब कर्मावती चौखी बली पजेड़ी आ के करियो, आ देखा है कि एक हुमायूं है, हुमायूं थे जानो दिल्ली को शासक है, बाबर को बेटो, वो हुमायूं के करो, वो लाग रियो मध्य प्रदेश रामायण कुछ कालिंजर अभियान करो, स्थान है कालिंजर, कालिंजर सागे युद्ध करो, कौन? हुमायूं। हुमायूं बी टेम आ कर्मावती आकरण मुरुट बहादुर सिंह को आ किए करिए भाई डाक क्या करो, राखी भी जा दी आपने हुमायूं के राखी भेज दी, मतलब क्या हुमायूं मैं तने भाई बनाऊं और बहादुर शाह पर आक्रमण कर रही है और तू मैंने बच्चा किए कर। लेकिन ओ भाई हुमायूं बेटे में व्यस्त तो बटे जो को सागंटे में पुगी जो कोनी अट तेस ने सुग्यो। तो देखो अट एक के उसी अट उसी केसरियो, केसरिया उसी और एक हुआ जोहर, केसरिया और जोहर के हुए काम पर बढ़िया सो एक वीडियो बना से आ रहे बीच में जी हम मान लियो कि कोई भी अगर आक्रमण करनी, आक्रमण से नहीं बनी कई दिन तो बे दुर्ग में बैठे रहसी, बीरवान जो मर्द उसी नहीं, मर्द उसी बहुत तो करसी केसरियो यानी बीर सागे युद्ध करसी, महिला उसी नहीं बा कर लेसी जोर, कोई पानी में कूद जैसी या फिर अग्नि ने समर्पित हो जैसी अपनी मान मर्यादा बचने खातर। तो केसरियो करियो ठाकुर बाग से, देवलिया के ठाकुर बाघ सिंह केसरियो कौन हो? एक देवलिया को ठाकुर हो बाघ सिंह जको कर्मावती को सेनापति हो, वो तो करियो केसरियो युद्ध मतलब तलवार हाथ में लेर बहादुर शाह सागे लड़ी जो। हर जोर कुण करियो कर्मावती, जोर कुण करियो कर्मावती। अब देखो आ मरगी कर्मावती मरगी, जोर करिए पानी में कूद गई, किए कूदो मर मर मरा मरा आपने कजू मरो मरा मरी हो गयो। देवलिया के ठाकुर बाघ सिंह ओ भी मर गयो। अब देखो अब ठंडा सगड़ा मर गया तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में किरो अधिकार हो गयो आपने बहादुर शाह को, ठीक है अधिकार हो गयो। लेकिन एक मैं थाने बात बताई, कि अभी हुमायूं आपने कालिंजर में अभियान करने लाग रहा है, ठीक है। अब देखो जिया थाने ठा है वो राजस्थान है, ठीक है, वो मध्य प्रदेश है, ये मध्य प्रदेश के सारे राज्य कौन है? गुजरात है। अब जिया हुमायूं के सोचो कि आपा मध्य प्रदेश ने जीत लियो, फिर बाद में क्या करछा आपा सीधो आठवां आक्रमण कर देशा गुजरात में। अरे गुजरात को शासक है बहादुर शाह, अरे वो पुगेड़ो है चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। जिया मान लियो थारे घरे कोई आदमी आवे और थे कटी बारह गेड़ा हो जो बिन था है कि अगर आप ये घर में जावा हर ये घर को मतलब आदमी हुए वो बारह गेड़ो है तो अड़ंगो जो उग चुग वो सिस्टम चले। तो जन अटका जका गुजरात पर आक्रमण करियो हुमायूं धीरे धीरे अटका फोन करियो, जका छोटा मोटा कोई शासक भी फोन करियो बहादुर शाह ने, क्या बहादुर शाह तू तो बैठो है चित्तौड़गढ़ दुर्ग में और हुमायूं है वो आपने गुजरात पर आक्रमण कर दियो है। जना भैया वो बहादुर शाह जगो का जूतियां ही पहरी कोनी, बहादुर शाह आ गयो आपने सीधो ही गुजरात आ गयो भाजो भाजो, क्यों भाई आप रे गांव पर आप रे घर में आक्रमण लाग रहा है, लड़ाई हुआ ओ कठा गयो, ओ आ गयो गुजरात में पाछो। गुजरात में आज चित्तौड़गढ़ दुर्ग ने सुनो छोड़िए हो, बट गईडो जो सुनो छोड़िए हो। अब देखो सुनो छोड़ता ही क्या हो, 2-3 दिन हम जका अटका राजा नहीं मेवाड़ का कोई आदमी आ कोई सरदार आई प्रजा आ पाछो अधिकार कर लियो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। जका कर्मावती का जगह पे राजा और प्रजा ही बारो पाछो अधिकार हो जावे चित्तौड़गढ़ दुर्ग में, ठीक है। और चित्तौड़गढ़ दुर्ग में पाछो अधिकार उनता ही वे के करे, उनता ही वे के करे जिया कि मैं थाने बताऊं आराम हूं कि जिया ओ चित्तौड़गढ़ दुर्ग है, ठीक है। सरदारा को अधिकार हो गयो वापस, सरदारों का अधिकार, सरदारा को अधिकार हो जाए। तो सरदार के करे जका बे दो टाबरण बूंदी भेजेड़ा है विक्रमादित्य और उदय सिंह कट भेजेड़ा है बूंदी नांदे रहे, तो वह बूंदी के बुलावे बान टाबरन बे सरदार बुला ले, बे दोनों पाछा आ जावे विक्रमादित्य और उदय सिंह। और चित्तौड़ को पाछो राजा कौन बन जावे? विक्रमादित्य बन जावे। विक्रमादित्य 1536 रमाई बन गयो शासक, पाछो बन गयो है। पाछो बनता क्या है कि एक आदमी को नाम मिल है अपन इतिहास में भी नहीं कहवे उड़ना राजकुमार। उड़ना राजकुमार भी आदमी को नाम है पृथ्वीराज सिसोदिया। पृथ्वीराज सिसोदियो। ये पृथ्वीराज सिसोदिया की भाई कह है कि एक दासी हुआ करती, एक दासी भी, दासी को नाम है अनोरस। क्या नाम है? अनोरस है। ये अनोरस को एक बेटो भी, बेटा को नाम है बनवीर।
के नाम है? बनवीर है। बनवीर है जो देखो एक दासी को पुत्र है और आप तुलना करे विक्रमादित्य, मतलब एक दासी हुआ करती थी पृथ्वीराज सिसोदिया की, और भी दासी को नाम हो अनोरस बीरो बेटो हो बनवीर, बारे दरबार में रहतो। वो यहाँ क्यों बनवीर ने विक्रमादित्य ने कह ओ एक मतलब स्वयं खराब मतलब शासक है, क्यों है कह जिया कह ए नांदे उड़ गया दोनों, अरे माँ भेजो अठ माँ आप इन जीने रो गई अठ जोर करे वो आक्रमण हो तारो राम निकले ए नांदे क्यों गया, आ नेंदरे भेजा तो गया क्या अमी, अठ तो लड़ाई झगड़े हो लाग रही है, ये तो तारी माँ पर कलंक और बाप पर कलंक हो, ई तरह की बात एक करी। ठीक है। हर रात ने क्या करी ओ जो बनवीर हो वो आपने बनवीर विक्रमादित्य की हत्या कर दिया है, विक्रमादित्य की हत्या कर दिया है, विक्रमादित्य मर गयो, बनवीर रात ने विक्रमादित्य की हत्या कर देवे, क्योंकि वो शासक आप बनना चाहो। पर एक चीज और आ गई, विक्रमादित्य एक छोटो भाई है जो महाराणा प्रताप रो बाप है उद्देश्य। अब धंटा है एक जो मर जावे फिर बाद में दूसरो मर जाए करे शासक, तो विक्रमादित्य तो बनवीर मार दियो, ये जगह शासक कौन बन जावे, अब बन जावे उद्देश्य। उद्देश्य 1536 के अंत में, दिसंबर 1536 में बनता है। देखो क्या होता है, अब देखो बनवीर है वो विक्रमादित्य उनको तो मार ही चुका है, अब उनको भी मारेगा तभी तो वो अगला शासक बनेगा, क्योंकि विक्रमादित्य का भाई उद्देश्य है। तो देखो एक बार उद्देश्य क्या कर रहा था, चित्तौड़गढ़ दुर्ग में सो रहा था, सो रहे थे कौन? उद्देश्य। उद्देश्य एक बार चित्तौड़गढ़ दुर्ग में सो रहे थे, ठीक है। बनवीर को पता चला कि उदय जी आपने अपा बिन सटास का, क्योंकि अब चित्तौड़गढ़ दुर्ग में वो नींद में पड़ी हुआ है। पर ये उद्देश्य की एक धाई माँ और बीरो नाम हो पन्ना ध्याई। पन्ना ध्याई आपने छोटी किताब क्लासों की जो बुक्स होती है उनमें पढ़ा होगा शायद, पन्ना ध्याई बनवीर चंदन वाली, वही बस प्रक्रिया यही सेम है, मतलब वही चीज है। एक उद्देश्य सो रहे थे, तब बनवीर यहाँ से आ रहा है हाथ में तलवार लिए हुए, क्यों? उद्देश्य की मृत्यु, उद्देश्य को मारने के लिए। पन्ना ध्याई को पता चल जाता है कि जो बनवीर है वो उद्देश्य को मारने के लिए आ रहा है। तो पन्ना ध्याई क्या करती है, पन्ना ध्याई अपने मतलब पन्ना ध्याई माँ तो इस उद्देश्य को यहाँ से उठा लेती है, अपने गोदी में उठा लेती है, क्योंकि उसे पता चल चुका है कि बनवीर धीरे धीरे हत्या करके आ रहा है। और पन्ना ध्याई अपने समय के पुत्र जिसका नाम क्या है चंदन को यहाँ पर सुला देती है, ठीक है, सुला देती है। और ये बनवीर आता है और उसको चादर वगैरह ऊपर उड़ा देती है। तो बनवीर आकर इस उद्देश्य की जगह जो चंदन सोवा हुआ है, चंदन, इनकी हत्या कर देते हैं चंदन की, उदय सिंह के भरोसे कि भाई उदय सिंह होगा, क्योंकि उनको धीरे से वो उठा लिया। अब पन्ना ध्याय उस उदय सिंह को उठा तो लिया गोदी में, और कहाँ ले आती है, वो ले आती है कोमलगढ़ दुर्ग में, क्योंकि ये कोमलगढ़ दुर्ग है, चित्तौड़गढ़ है, रणथंभौर, ये सभी दुर्ग है वो मेवाड़ में आती थी। कोमलगढ़ दुर्ग में ले आती है रात को, ठीक है। और रात में यहाँ का जो किलेदार होते हैं, क्योंकि एक राजा सभी को तो संभाल में ही नहीं सकता, तो सभी का भाई एक एक आदमी तैयार बुक कर देता है, और उस किलेदार का नाम है आशादेवपुरा, आशादेवपुरा, इसको सौंप देती है कोमलगढ़ दुर्ग में, ठीक है। अब देखो धीरे धीरे सुबह हो रही है, सुबह ये पता चला कि उदय सिंह की हत्या नहीं हुई है और पन्ना ध्याय के पुत्र चंदन की हत्या हो चुकी है। तो दोस्तों क्या होता है, कोमलगढ़ दुर्ग में कुछ सरदार मिलकर, भाई क्यों कि उदय सिंह कोमलगढ़ दुर्ग में आ चुका है, कुछ सरदार मिलकर उदय सिंह का क्या कर देते हैं, कोमलगढ़ दुर्ग में राज्य अभिषेक कर देते हैं, फिर से राजा बना देते हैं, ठीक है। अब कुंभलगढ़ दुर्ग में ये राजा बन चुका है। होता क्या है, जब इनको पता चलता है दोस्तों, जब इनको पता चलता है कि उदय सिंह को कि मेरा एक बार मैं सो रहा था, बनवीर ने मेरी हत्या करने का प्रयास किया था, मेरी माँ पन्याधाई ने मुझे उठाकर कुंभलगढ़ दुर्ग में मतलब लेकर आई थी और यहाँ के लोग मुझे राजा बनाए थे। देखो बनवीर अभी एक तो वर्ष हुआ है, क्योंकि ये 1536 की बात है, सुबह ही राजा बना देती है। तो दोस्तों होता क्या है, ये उदय सिंह मतलब उसमें क्या कहते हैं, क्रोधित हो चुका बनवीर पे। तो बनवीर कहाँ पे है, चित्तौड़ दुर्ग में है बनवीर। तो उदय सिंह क्या करता है, चित्तौड़गढ़ दुर्ग में आक्रमण करता है और बनवीर की हत्या कर देते हैं। बनवीर की हत्या कब की, 1537 में कर देते हैं, और 1537 से आगे अपना शासक रहेगा उदय सिंह। तो दोस्तों कल पढ़ेंगे हम, ये अगले वाले पार्ट में पढ़ेंगे उदय सिंह के बारे में, क्या किया उदय सिंह ने। उदय सिंह और कहते हैं अगर महाराणा प्रताप और maharana sanga के बीच अगर उदय सिंह नहीं होते तो mewar ka itihas और भी उज्ज्वलित होता। तो कल से शुरू करेंगे हम उदय सिंह, कौन था उदय सिंह, महाराणा प्रताप का पिता। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद जय भारत दोस्तों, वंदे मातरम।